सिंह जी का मर्जी यही था कि बिहार में मुझे कहीं से भी लोग चुनाव के लिए खड़ा कराएंगे और वहाँ से मुझे टिकट मिलेगा तो मैं पक्का लड़ूंगा। लेकिन ये चीज़ नहीं सोचे थे कि पश्चिम बंगाल भेज दिया जाएगा, बंगाल भेज दिया जाएगा, बंगाल से हम सौतीन लाने को बोले हैं, वहाँ से मुझे सौतीन लाने का फिर मौका मिल जाएगा जाकर। अगर पवन सिंह जी जिद को मतलब ठान लिए थे कि हमको लड़ना है तो लड़ना है, चाहे हारे या जीते मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस अब की जो भी हो जाए मुझे चुनाव लड़ना है। बीजेपी से टिकट नहीं मिलता है तब भी हम चुनाव लड़ेंगे। दोस्तों उनके पिछले गाने को लेकर उन्होंने अश्लील अश्लील प्रकार के और ज़्यादा फोटो बनवाकर एक बहुत बड़ा थंबनेल बनवाकर और दीवार पर चिपकाना स्टार्ट कर दिया, जिस कारण से बीजेपी को चुनाव लड़ने में पहले ही हरवा दिया गया। दोस्त नमस्कार दोस्तों, कैसे और आप सबको बता दें पवन सिंह जी बीजेपी का चुनाव आसनसोल से लड़ने से इनकार कर दिए हैं। दोस्तों इसके पीछे का रीजन जानकर आप बहुत ज़्यादा हैरान भी हो जाएंगे और चौंक भी जाएंगे। दोस्तों राजनीति की माहौल में देखा जाए तो पवन सिंह जी का अभी बहुत तेजी से चर्चा चल रहा है। शायद ये चीज़ उनको मालूम था कि हम बीजेपी के टिकट से चुनाव लड़ेंगे तो हंड्रेड परसेंट जीतेंगे, और सच में बीजेपी की टिकट से अगर चुनाव लड़ते हैं पवन सिंह जी कहीं भी तो हंड्रेड परसेंट जीते हैं, वो चाहे कोई कोई भी इंडस्ट्री हो या कोई भी अदर स्टेट हो, यूपी बिहार झारखंड तीन गो राज्य में उनका जीतना उचित था, क्योंकि पवन सिंह जी का चाहने वाले लोग बहुत ज़्यादा हैं और चाहने वाले लोगों का जब प्यार मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा तो उनको तो देखने के लिए ऐसे ही दस लाख बीस लाख लोग आते हैं। लेकिन हाँ, जब वोट का समय आएगा तो पाँच लाख छः लाख वोट उनको आसानी से जीतने के लिए मिल जाएगा, ये मामूली सी बात थी। लेकिन दोस्तों आपसे बता दें पश्चिम बंगाल में दोस्तों उनको सीट बीजेपी देकर जानबूझकर पवन सिंह जी का असल्टी की है और इस सब का बारे में आप लोगों को खुलासा करके आज बताएंगे। दोस्तों आप सब बता दें दोस्तों पवन सिंह जी के बहुत सारे तमाम भोजपुरी इंडस्ट्री में पहले गाना गाए हुए हैं, बंगाल के माल बंगाल से लैम सौतनिया, बंगाल के मती मार ली कलकतिया राजा। दोस्तों बहुत सारे गाना ऐसे अभद्र प्रकार के अश्लीलता प्रकार के गाने हैं जो बंगाल के ऊपर गाना गाया गया है। दोस्तों बंगाल के लड़कियों के ऊपर और बंगाल के औरतों के ऊपर इतना ज़्यादा गंदा गंदा शब्द कहकर पवन सिंह ने गाना गाए थे कि बंगाल में आसनसोल पड़ता है, आसनसोल तो हम गए हैं, आसनसोल स्टेशन भी गए हैं दोस्तों, वहाँ पे बीजेपी का झंडा बहुत कम गड़ा है और बीजेपी वहाँ पे जीती है, लेकिन सबसे ज़्यादा बीजेपी वहाँ हारी है। लेकिन पवन सिंह जी को देखते हुए बीजेपी के टीम को लगा कि हाँ बीजेपी में अगर वहाँ जीतने लायक कोई है तो पवन सिंह है। और पवन सिंह जी के कहना था कि हम कहीं से भी लड़ेंगे लेकिन ज़रूर लड़ेंगे, और कि टिकट मिले या ना मिले लेकिन हम चुनाव जरूर लड़ेंगे, निर्दलीय लड़ सकते हैं अगर टिकट नहीं मिलेगा तो। पवन सिंह जी इस इस जिद को मतलब ठान लिए थे कि हमको लड़ना है तो लड़ना है, चाहे हारे या जीते, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस अब कि जो भी हो जाए मुझे चुनाव लड़ना है। बीजेपी से टिकट नहीं मिलता है तब भी हम चुनाव लड़ेंगे। दोस्तों, उनके पिछले गाने को लेकर बंगाल के बहुत ही महान महान नेता थे, जिन्होंने अश्लील अश्लील प्रकार के और ज़्यादा फोटो बनवाकर एक बहुत बड़ा थंबनेल बनवाकर और दीवार पर चिपकाना स्टार्ट कर दिया, जिस कारण से बीजेपी को चुनाव लड़ने में पहले ही हरवा दिया गया। दोस्तों, आप लोगों को पता होगा, जैसा आप खेती करेंगे वैसा ही आप अनाज काटेंगे, ये तो आप लोग अच्छे से जानते हैं। दोस्तों, सेम सेम उसी तरह से हुआ। पवन सिंह ने बंगाल के ऊपर इतना अभद्र प्रकार के गाना गाए थे, जिन कारण से बंगाल में जीतने से पहले ही उनको वहाँ से हरा कर बेइज्जती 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 करके भेज दिया गया। दोस्तों, 24 घंटा के बाद पवन सिंह जी के ट्विटर पे एक मैसेज आ गया, जिससे लोगों को मालूम चल गया कि बीजेपी का टिकट मिलने से बहुत ज़्यादा खुश थे, लेकिन वहाँ से आसनसोल से चुनाव नहीं लड़ेंगे, वहाँ पे शत्रुघ्न सिन्हा जी अभी है और एक बिहारी है और दूसरा बिहारी को भेज कर भेज कर दोनों बिहारी को आपस में लड़ाया जाएगा और लड़ा कर एक बिहारी को हरा कर बिहार का बेइज्जती कराया जाएगा। इस चीज़ को सब देखते हुए पवन सिंह के टीम ने खुद निर्णय लिया और बीजेपी के टीम को छोड़ने से भी निर्णय लिया है। लेकिन इस चीज़ को अभी खुलासा नहीं किया जा रहा है कि पवन सिंह जी बीजेपी के टीम को छोड़ रहे हैं, लेकिन उनके टीम में ये चीज़ को पूरा खलबली मची हुई है कि बीजेपी आपको जानबूझकर बकरा जो हलाल होता है उस तरह से आपको मुर्गा बना रहा है लोग, कि जहां मन करेगा जहां पवन सिंह जी को भेजा जाएगा और बकरा बनाया जाएगा, और नहीं होगा तो उनको तो एक बार उनको सेल्टी कराना है। ऐसे भी आप लोग सोच रहे होंगे कि पवन सिंह जी का बहुत दिनों से पत्नी को लेकर तलाक का मैटर चल रहा था और चुनाव के समय में उनको पत्नी को अचानक से इतना जल्दी कैसे मिलवा दिया गया। हो सकता है चुनाव के बाद पवन सिंह जी का फिर वो मुद्दा फिर स्टार्ट हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो, होना चाहिए। हाँ, बात यही है कि पवन सिंह जी को जानबूझकर बीजेपी के लोग ऐसा कर रहे हैं और पवन सिंह जी का बेइज्जती कर रहे हैं। पवन सिंह जी की टीम को लोग अच्छे से समझदार है और बात समझते हैं, तो प्लीज़ आप लोग भी इस कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि बीजेपी जानबूझकर आसनसोल भेजी थी कि पवन सिंह जी के मर्जी से भेजी थी। पवन सिंह जी का मर्जी यही था कि बिहार में मुझे कहीं से भी लोग चुनाव के लिए खड़ा कराएंगे और वहाँ से मुझे टिकट मिलेगा तो मैं पक्का लड़ूंगा। लेकिन ये चीज़ नहीं सोचे थे कि पश्चिम बंगाल भेज दिया जाएगा, बंगाल भेज दिया जाएगा, बंगाल से हम सौतीन लाने को बोले हैं, वहाँ से मुझे सौतीन लाने का फिर मौका मिल जाएगा जाकर।
अगर गलती से भी पवन सिंह जी वहाँ पे अपना कार्यक्रम करने के लिए या किसी चीज़ का भाषण देने के लिए जाते हैं तो उनको बहुत ज़्यादा बेइज्जती किया जाता और बहुत ज़्यादा उनके ऊपर बहुत अभद्र प्रकार के वहाँ पर लोग टिप्पणी कर रहे हैं। ऐसे भी आप लोग देख रहे हैं पोस्टर पर बंगाल में कैसा कैसा पोस्टर, जैसे चुनाव का पोस्टर होता है उस तरह से पवन सिंह जी का अभद्र प्रकार के गाने को लेकर वहाँ पर ट्रोल कर रहे हैं। तो पवन सिंह जी कैसे चुनाव जीतेंगे? पवन सिंह जी को वहाँ जितना नामुमकिन था, हार तो गए हैं ऐसे ही बंगाल में, लेकिन वहाँ से बंगाल से हारने का तो बात हटाकर वहाँ से चुनाव लड़ने से इनकार कर दिए। इस चीज़ का खुशी है कि पवन सिंह जी भोजपुरी इंडस्ट्री के एक बहुत ही सुपरस्टार कलाकार हैं। अगर वो चुनाव लड़ते, अगर हार जाते तो भोजपुरी इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा बेइज्जती होता। आप लोग सोच रहे हैं, अगर आप लोग चाहते हैं कि पवन सिंह जी को बिहार से चुनाव लड़ाया जाए किसी भी जगह से, तो ये कंफर्म है कि पवन सिंह जी बहुत ही अच्छा वोटों से जीतेंगे, पक्का हमको उम्मीद है। पवन सिंह जी के पास पैसा की कोई कमी नहीं है। ये पवन सिंह जी वहाँ पैसा कमाने के लिए चुनाव लड़ रहे हैं, पैसा कमाने के लिए नहीं। उनको एक नाम सा मतलब है कि मैं भी राजनीतिक में उतरूं और मैं तो नेता हूँ, नेता तो नहीं अभिनेता हूँ, लेकिन नेता बनना हूँ, नेता बनना चाहते हैं, इसलिए वो नेता के लिए ऐसा कदम उठा रहे हैं। लेकिन पवन सिंह जी के पास पैसा की कमी नहीं है, वो जहाँ भी जीतेंगे मुझे पूरा उम्मीद है कि वो तो बोलते कम है, लेकिन अपने इशारे से इतना ज़्यादा काम करवा देंगे जिस जिस एरिया में जीतेंगे कि उस एरिया में पूरा बिहार में वैसा कोई नेता काम नहीं करवाया होगा। ये दावत के साथ कहते हैं। अगर आप लोगों को विश्वास नहीं होगा तो उनके बारे में एक बार जान लीजिएगा, बहुत सारे वीडियो है, आप लोगों को मिल जाएगा। और नहीं तो कमेंट कर दीजिएगा, हम बता देंगे पवन सिंह जी कितने अमीर है, कितना पैसा है उनके पास, क्या चीज़ उनके नहीं है, सब कुछ बता देंगे। दोस्तों फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो नमस्कार।